तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप Sindh University की preparation कर रहे हैं या Sindh University में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन होगा कि सर Sindh University का जो entry Test होता है उसका क्राइटेरिया क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Sindh University Entry Test का क्राइटेरिया और उसके साथ मैं आपको उसकी आउटलाइन भी देता चलूँगा। तो देखिए, अगर आप Sindh University में एडमिशन लेना चाहते हैं या entry Test की preparation करना चाहते हैं, अगर आपको क्राइटेरिया नहीं पता तो आपको टेस्ट की preparation करने में बहुत ही मुश्किलातें पेश आएंगी, क्योंकि आपको ये नहीं पता होगा कि जो entry Test होती है वो कौन से सब्जेक्ट से ली जाती है और उन सब्जेक्ट्स में कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो हमें याद करने चाहिए, जिनकी हमें preparation करना चाहिए और जिनकी हमें प्रैक्टिस करना चाहिए। एंड इसके साथ आपको ये भी जानना लाजमी है कि जो इंग्लिश का पेपर होता है उसमें कितने एमसीक्यूज़ होते हैं और कितना टाइम मिलता है आपको सॉल्व करने के लिए। इसी तरह सेम जनरल नॉलेज में कितने एमसीक्यूज़ होते हैं, कितना टाइम होता है, आईक्यू में कितने क्वेश्चंस होते हैं, कितना टाइम होता है। तो ये सब जानने के बाद अगर आप preparation करेंगे Sindh University की तो आपको बहुत ही फ़ायदा होगा और आप अच्छे तरीके से इसकी preparation कर सकते हैं और अच्छे ग्रेड्स लाकर आप अच्छे डिपार्टमेंट्स में एडमिशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि Sindh University में जो पेपर होता है entry Test का वो फाइव सब्जेक्ट से लिया जाता है। First English, second general knowledge, third general science, fourth general math and fifth होता है आईक्यू के क्वेश्चंस। और जो इंग्लिश का पेपर होता है, इंग्लिश का पार्ट होता है entry Test में, उसमें थर्टी एमसीक्यूज़ होते हैं और जनरल नॉलेज में ट्वेंटी एमसीक्यूज़, जनरल साइंस में ट्वेंटी, जनरल मैथ में भी ट्वेंटी और आईक्यू के सिर्फ दस होते हैं। यानी कि जो टोटल्स एमसीक्यूज़ होते हैं Sindh University में वो हंड्रेड होते हैं। स्टूडेंट, इसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि इंग्लिश में जो क्वेश्चंस आते हैं वो कौन-कौन से आते हैं। तो गाइस, जो मोस्टली आते रहते हैं वो है सिनोनिम्स आते हैं इंग्लिश के पार्ट में। सिनोनिम्स होंगे, एंटोनिम्स होंगे, करेक्ट स्पेलिंग वो भी एवरी ईयर आती है और नरेशन भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वो भी आती रहती है। एक्टिव पैसिव भी आते हैं और इसके साथ प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन किसी ईयर आते हैं किसी ईयर नहीं आते, यानी रेंडमली आते हैं। एंड इसके बाद एक सेंटेंसेस होंगे, उसको अंडरलाइन किया होगा वर्ड्स को, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ग्रामर जो मिस्टेक्स होती हैं उन सेंटेंसेस में वो आपको बतानी पड़ती है। तो ये होते हैं इंग्लिश के पेपर्स में क्वेश्चन। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट आउटलाइन है, इसकी preparation कर लें। सिनोनिम्स की, एंटोनिम्स की, करेक्ट स्पेलिंग की, नरेशन की, एक्टिव पैसिव की, प्रीपोजिशन की और जो सेंटेंस करेक्शन है उसमें आपको ग्रामर मिस्टेक्स निकालनी है, उसकी preparation कर लें तो आपका इंग्लिश का पार्ट हो जाएगा।
और मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि इंग्लिश के पेपर में थर्टी एम सी क्यूज़ होते हैं और टाइम जो होता है वो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स का होता है। टाइम बहुत कम होता है और इंग्लिश के पेपर में टाइम बहुत कम होता है और क्वेश्चंस ज़्यादा होते हैं, तो इसकी आप अच्छी preparation कर लें। एंड इसके बाद जनरल नॉलेज का पार्ट स्टार्ट होता है और इसमें जो आउटलाइन मैंने दी है जिनसे क्वेश्चंस आते हैं वो है लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट हो गए उनसे, और करेंसीज और कैपिटल्स आते हैं जनरल नॉलेज में। एंड इसके बाद जो इवेंट्स होते हैं सब कॉन्टिनेंट्स में वो आ जाते हैं, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। एंड इसके बाद ऑफिशियल लैंग्वेजेस हो गई, जियोग्राफिकल लोकेशंस हो गई, ये आते हैं। एंड इसके बाद करंट अफेयर्स आते हैं जनरल नॉलेज में, and deserts, islands, lakes, oceans and valleys of Pakistan हो गई, लैंड लॉक्ड कंट्रीज हो गए। तो लैंड लॉक्ड कंट्री आपको पता होगा क्योंकि आप मेरे पिछले वीडियोस भी देख रहे हैं। एंड बर्थ एंड डेथ, किसी पर्सनैलिटीज़ ग्रेट पर्सनैलिटीज़ होती है उनकी date of birth, date of death वो आप याद कर लें। एंड एब्रीवेशन जो होते हैं वो भी याद कर लें, वो भी जनरल नॉलेज के पेपर में आ जाते हैं जनरल नॉलेज के पार्ट में। एंड मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि जनरल नॉलेज के ट्वेंटी एम सी क्यूज़ होते हैं और फिफ्टीन मिनट्स होते हैं इसे सॉल्व करने के लिए। और जनरल साइंस भी इसी तरह ट्वेंटी एम सी क्यूज़ होते हैं, फिफ्टीन मिनट्स होते हैं और इसकी आउटलाइन बहुत ही सिंपल है। प्लेनेट्स जो होते हैं वो आ जाते हैं जनरल साइंस में, एंड केमिकल फार्मूलाज एंड उसकी सिंबल्स, ह्यूमन बॉडी फैट्स जो हो गए, टेम्परेचर कितना है, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड होते हैं क्वेश्चंस वो आ गए, इन्वेंशंस हो गई, डिस्कवरीज हो गई, एटम किसी ने डिस्कवर किया, ये किसी ने डिस्कवर किया, ये क्वेश्चन हो गए जनरल साइंस में। एंड इसके बाद मेजरमेंट्स जो होती है उनके इंस्ट्रूमेंट के नाम हो गए और बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं वो आपको जनरल साइंस में सॉल्व करने पड़ते हैं। तो इसके लिए भी ट्वेंटी एम सी क्यूज़ होते हैं और फिफ्टीन मिनट्स होते हैं। एंड जो फोर्थ पार्ट होता है Sindh University Entry Test में वो जनरल मैथ का होता है, जिसमें इक्वेशन आ जाती है, basic arithmetic, arithmetic means basic arithmetic means plus minus divide multiply, ये बेसिक अर्थमेटिक है, तो ये आते हैं। एंड इसके अलावा प्रॉब्लम्स आते हैं जो कि प्रॉफिट लॉस रेशो इन पर होते हैं। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो मैट्रिक का कोर्स है उसमें जो मैथमेटिक है वो सेकंड और थर्ड चैप्टर से वो ही मैथ आती है Sindh University के पेपर में। तो अगर आपके पास मैट्रिक का बुक है तो उसका सेकंड और थर्ड चैप्टर देख लें, उनमें से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। एंड इसके बाद फ्रैक्शन हो गई, उसके बाद अंडर रूट, स्क्वायर रूट्स ये हो गए, एंड अलजेब्रिक इक्वेशन जो होती है वो भी जनरल मैथ में आ जाती है। तो इस पार्ट को भी सॉल्व करने के लिए आपके पास ट्वेंटी मिनट्स होते हैं। एंड इसके बाद जो पार्ट होता है वो आईक्यू का होता है। तो उसकी आउटलाइन देने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप Sindh University की preparation कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट चेक करें, वहाँ पर मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, सारे वीडियोस इसी पे हैं, entry Test पे ही हैं। जैसे कि पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गए, पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश के लिए इम्पोर्टेंट है, वो भी मैंने बना दिए हैं वीडियो सारे। और कोविड नाइन्टीन ट्रेडिंग टॉपिक के उनमें से लाजमी आएगा क्वेश्चन, वो भी मैंने वीडियो बना दिया है, वो भी चेक कर लें। एंड इसके अलावा Sindh University के भी पास्ट पेपर हमने सोल्व किए हैं, वो प्लेलिस्ट चेक कर लें, आपको पता चल जाएगा। और एक्टिव पैसिव बहुत ही इम्पोर्टेंट, हर ईयर आता है, वो भी मैंने वीडियो एक वीडियो में सारा कोर्स बता दिया है, सारा पैसिव ऑल टेंसेस को मैंने चेंज कर दिया है, वो भी आप चेक कर लें और वो वीडियो पूरा देख लें, उससे आपकी अच्छी preparation हो जाएगी। एंड इसके अलावा आईक्यू के क्वेश्चन मैंने बहुत सारे आईक्यू के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं एंड मैथमेटिक्स की ट्रिक्स बताई है, वो वीडियो देख लें, वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो चले अब हम आईक्यू के क्वेश्चन की आउटलाइन भी बता देते हैं। तो आईक्यू के क्वेश्चन टेन आते हैं और इसकी आउटलाइन क्या है, वर्ड सीरीज़ होती है, वर्ड्स होते हैं उनकी सीरीज़ चल रही होती है, वो आपको बताने पड़ते हैं। Next number and number series होती है, डायग्राम होता है तो डायग्राम आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। ओड मैन आउट हो गई और उसके बाद वर्बल एंड नॉन वर्बल भी हो गए, ये आते हैं। और मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि पास्ट पेपर्स जो हैं उनकी preparation कर लें, अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको सेंड कर दूँगा, मगर उसकी preparation कर रहे हैं और उसके वीडियोस भी मैंने बनाए वो भी चेक कर रहे हैं। पास्ट पेपर से क्या होगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि किस किस में से आते हैं क्वेश्चंस और आपकी preparation भी अच्छी हो जाएगी। और फोर्टी परसेंट तो पास्ट पेपर से ही आते हैं हर टेस्ट, किसी भी कोई भी टेस्ट हो, entry Test हो या जॉब टेस्ट या एग्ज़ाम टेस्ट होते हैं, वो भी हम देखें मैट्रिक में भी पास पेपर सॉल्व करते थे तो हमारा फोर्टी परसेंट पेपर हो जाता था। तो सेम ऐसे यहाँ भी है, फोर्टी परसेंट आपका पेपर लास्ट ईयर से ही आएगा। जो पास्ट ईयर्स के पेपर है उनकी preparation कर लें, वहाँ से भी आपकी नॉलेज इंक्रीज़ हो जाएगी। और अगर आपको चैनल अच्छा लगा और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे।